हेलो, हमारा आज का टॉपिक है Silk. Silk एक बहुत ही शाइनी फैब्रिक होता है जो बहुत ही स्मूथ होता है and it's a very beautiful fabric. Silk fibres बनाने के लिए हमें कुछ स्पेशल तरह के इंसेक्ट्स की ज़रूरत होती है जिन्हें हम Silk वॉर्म्स कहते हैं। ये एक तरह के कैटरपिलर्स होते हैं और Silk वॉर्म को ग्रो करना और इनका ख्याल रखना, इस प्रोसेस को हम सेरीकल्चर कहते हैं। So what is sericulture? Rearing of silk worm to obtain silk. Silk उगाने के लिए Silk वॉर्म को रियर करना, यानी कि उन्हें, उन्हें पैदा करना और उनको खाना खिलाना, उनका ख्याल रखना, इस प्रोसेस को हम सेरीकल्चर कहते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि Silk मॉथ क्या होता है और उसकी लाइफ हिस्ट्री क्या होती है। आपने बटरफ्लाइज तो देखे ही होंगे, इस तरह से बटरफ्लाइज दिखते हैं। बटरफ्लाइज की तरह ही एक और, अ, इंसेक्ट होता है जिसको हम कहते हैं मॉथ। मॉथ और बटरफ्लाई में फ़र्क क्या होता है कि जो बटरफ्लाई के सींग होते हैं वो ऊपर से ऐसे गोल होते हैं, जबकि एक, एक मॉथ के जो सींग होते हैं वो फेदर की तरह होते हैं, they look feathery. ये सबसे पहला डिफरेंस है मॉथ और बटरफ्लाई का। और, अ, मॉथ के जो, अ, पंख होते हैं वो भी बहुत ब्यूटीफुल और कलरफुल हो सकते हैं and it will look like a butterfly, right. So एक इनमें से एक ऐसा इंसेक्ट है Silk मॉथ। Silk मॉथ एक बटरफ्लाई जैसा दिखने वाला इंसेक्ट है। इसमें से जो फीमेल Silk मॉथ है वो एग्स ले करती है। इस एग से लार्वा निकलता है जिसको हम कैटरपिलर कहते हैं, यानी कि बेबी Silk मॉथ। इस कैटरपिलर यानी लार्वा को हम Silk वॉर्म भी कह सकते हैं। ये Silk वॉर्म क्योंकि बेबी होता है तो ये बहुत सारा खाना खाता है और ये खाने में खाता है मलबरी लीव्स। मलबरी एक बहुत बड़ा सा पेड़ होता है और उसके पत्तों को ये Silk वॉर्म बहुत शौक से खाते हैं। उसके बाद जब Silk वॉर्म, अ, खा खा के काफ़ी मोटे हो जाते हैं तो वो क्या करते हैं, वो एक जाला बुनते हैं, they weave a net, right. अपने, वो अपने हेड से अपने हेड को स्विंग करते हैं इन फॉर्म ऑफ एट, अपने सर को इस तरह से घुमाते हैं कि एट का शेप बनता है और अपने मुँह से सलाइवा निकालते हैं और सलाइवा की मदद से, सलाइवा जैसी ही एयर की प्रेजेंस में आता है वो हार्ड हो जाता है और ये Silk वॉर्म उस सलाइवा की मदद से एक नेट यानी एक, एक जालीदार स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको हम कोकून कहते हैं। ये कोकून एक, एक Silk से बना हुआ एक बॉक्स जैसा होता है, राउंड बॉक्स जैसा होता है, जिसके अंदर Silk, ये जो Silk वॉर्म है यानी कि लार्वा है वो इसके अंदर सो जाता है, स्लीप करता है फॉर सम टाइम। और ये कोकून एक प्रोटीन से बनता है जो एयर की प्रेजेंस में आके Silk थ्रेड बना देता है। और इस कोकून के अंदर, ये देखिए ये बड़ा सा कोकून है, ये Silk से बना है, Silk थ्रेड से बना है और इसके अंदर छोटा सा बेबी लार्वा सो जाता है और ये बेबी लार्वा यानी कि Silk वॉर्म प्यूपा में कन्वर्ट होता है। प्यूपा मतलब it will convert into a different structure which will look like this.
एंड फाइनली ये pupa will convert into a silk moth. तो ये इसकी लाइफ हिस्ट्री है। This is the life history of a silk moth. तो अगर आप यहाँ देखें तो Silk मॉथ बहुत अलग-अलग तरह के होते हैं, जैसे कि मलबरी Silk मॉथ बहुत कॉमन है, मलबरी Silk मॉथ, इससे मलबरी Silk बनता है, व्हाइट कलर का काफ़ी बड़ा सा आप देख सकते हैं। फिर टसर Silk मॉथ एक बहुत ही कॉमन तरह का, अ, Silk मॉथ होता है जिससे टसर Silk मिलता है, वो भी बहुत सॉफ्ट सा Silk होता है और इसके कोकून येलो कलर के होते हैं। उसके अलावा मोगा Silk मॉथ है हमारे पास, इससे मोगा Silk बनता है। And finally we have the Eri silk moth जिससे एरी Silk बनता है। तो ये चारों के चारों Silk मॉथ यानी कि बटरफ्लाई जैसे दिखने वाले इंसेक्ट्स अलग-अलग तरह का, अलग-अलग क्वालिटी की Silk बनाते हैं and, uh, all of them are very expensive. आप देख सकते हैं ये इनका लार्वा है, जो वो, वो आपने देखा था जो अभी, that was the, uh, that was the silk moth यानी जो बटरफ्लाई जैसे दिखते थे, and this is known as the larva और the caterpillar. तो ये मलबरी, uh, Silk मॉथ का लार्वा है, आप देख रहे हैं वाइट कलर का है, राइट। ये टसर Silk वॉर्म का लार्वा है, येलो कलर का है, इसका कोकून भी येलो कलर का होता है। ये मोगा Silk वॉर्म का लार्वा है यानी कि उसका Silk वॉर्म या caterpillar. And finally this is the larva of the Eri silk worm यानी कि ये इनका बेबी है। वो जो Silk मॉथ है वो इस तरह के कैटरपिलर जैसे जानवर दिखते हैं जिनको हम Silk वॉर्म्स कहते हैं, और we can also call them larva और we can also call them caterpillar. इन्हें कैटरपिलर भी कहा जाता है, कैटरपिलर। बट इनका सबसे कॉमन नेम है silk worm because they produce silk, silk worms कहा जाता है इन्हें। नाउ ये जो कैटरपिलर्स हैं, ये देखिए इसकी लाइफ साइकिल, <clears throat> ये कोकून बनाते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि this is the adult moth जो बटरफ्लाई की तरह दिखती है। ये इसमें से जो फीमेल होती है वो पत्ते के ऊपर छोटे-छोटे एग्स ले करती है, यही एग्स लार्वा में कन्वर्ट हो जाता है। और ये जो लार्वा यानी कि कैटरपिलर है वो बहुत सारे मलबरी लीव्स खाता है, चार हफ्तों तक, एक महीने तक ये बहुत सारे मलबरी लीव्स खाता है। और चार एक महीने के बाद वो अपने आसपास एक कोकून बना देता है और उसके अंदर फिर सोने के लिए चला जाता है। एंड फिर ये जो लार्वा है ये प्यूपा में कन्वर्ट होगा और प्यूपा आपके Silk मॉथ में कन्वर्ट हो जाएगा। So this is how, uh, this is the life cycle of a life cycle of a silk moth. Larva आपका कैटरपिलर की तरह दिखता है और जो प्यूपा है, जो नेक्स्ट स्ट्रक्चर है, वो थोड़ा राउंड स्ट्रक्चर दिखता है like a comma. And finally this will form a silk moth. So this is the life cycle of a silk moth. आज के लिए इतना ही करते हैं। Have a nice day.